सो हेलो ऑल ऑफ अब हम लोग अपना नेक्स्ट एंट्री पास करेंगे जीएसटी को कंटिन्यू करते हुए सेल्स की एंट्री हम पास करेंगे। अभी तक हम लोगों ने परचेज की एंट्री तो कर ली थी, अब सेल्स की एंट्री पास करनी है कि हमने एक एंटरप्राइज को क्या बेचा है, सामान बेचा है, तो अब हमने सेल्स करना है उसे। तो सेल्स करने के लिए हम लोग कहाँ जाएँगे, देखिए ये वाली एंट्री पास करनी है, मैं आपको दिखाता हूँ इसे कैसे करेंगे। तो उसके लिए आपको सेल वाउचर में जाना होगा और यहाँ पे जाने के बाद आप डेट तो डाल चुके हो, डेट तो आपको चेक करना है तो चेक कर लीजिए, फर्स्ट मई में डाल रहे हैं। यहाँ पर आप क्या करोगे, एक एंटरप्राइज क्लिक करोगे, एक है एंटरप्राइजेस। अब इसमें जो जीएसटी नंबर है वो आप डेटा लोगे और इसमें जीएसटी सेम चीज ट्रिगर पॉइंट ये देना पड़ेगा, उत्तराखंड ही देना होगा, ये ध्यान रखना है, यहाँ पे आके रुकना है। उसके बाद रेगुलर में जाने के बाद यहाँ पे जीएसटी नंबर देना है। तो जीएसटी नंबर मैंने एक पीएनबी बैंक का कॉपी करा हुआ है, ठीक है ना, पहले लास्ट क्वेश्चन में किया था, कहाँ से किया था मैंने, देखो ये गूगल में जा करके मैंने यहाँ से पीएनबी बैंक का जीएसटी नंबर कॉपी कर लिया और उसको मैं यूज कर रहा हूँ इसके लिए। एक जीएसटी नंबर आप उत्तराखंड का ले लीजिए कोई सा भी, और वो सभी पार्टी में डालते जाइए जो उत्तराखंड में, बस अपनी कंपनी का अलग होना चाहिए, वो ये इस्तेमाल कर सकते हैं एक ही जीएसटी नंबर, ठीक है ना। उसके बाद एंटर करके आगे बढ़ो, जैसे आप आगे बढ़ोगे ये भी आपको क्रॉस चेक करना है, एकदम करेक्ट होना चाहिए। उसके बाद आगे बढ़िए, यहाँ पर आपको क्या बनाना है, सेल्स। सेम परचेज के लिए जब बनाते हुए मैंने आप लोग को एक चीज बताई थी कि जीएसटी एप्लीकेबल तो करना है, लेकिन इसमें जीएसटी का कोई रेट नहीं देना, क्यों? क्योंकि ये सेल्स का एक सिंगल लेजर हम सभी रेट्स की चीजों के लिए लेंगे, अलग अलग रेटों के लिए जीएसटी अगर सेल्स बना रहे हो तो आप इसे यस करके उसकी डिटेल बता दो, जैसे हमने उन्होंने शर्ट के आइटम में रेट्स की डिटेल बताई थी वैसे आप इसमें बता दो, अदरवाइज इसे कंट्रोल ए करके एक्सेप्ट करा दो। कंट्रोल ए करके मैंने एक्सेप्ट कराया और यहाँ पे मैंने शर्ट लिया, जैसे मैंने शर्ट लिया इस पे, अब मुझे सौ शर्ट बेचनी है, पंद्रह सौ की एक है, तो एंटर करेंगे ये आ जाएगी, एंटर करेंगे, ठीक है ना। अब मुझे कुछ लेना नहीं क्योंकि सब चीजें मैंने पहले कराई हुई है। तो अब यहाँ पर नीचे जाना है क्योंकि मुझे आउटपुट, जैसे मैंने लास्ट क्लास में बताया था कि अगर आप यहाँ पर रहोगे इस लेवल पे, आपके पास स्टॉक सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा, लेकिन अब मुझे स्टॉक तो सेलेक्ट नहीं करना, अब तो मुझे एक लेजर सेलेक्ट करना है जो कि आउटपुट सीजीएसटी है। तो जैसे मैं इस पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर मेरे पास आउटपुट सीजीएसटी बनाने के लिए आ जाएगा ऑप्शन। अच्छा एक चीज और, इस पे जीएसटी क्या लगेगा, सीजीएसटी, एसजीएसटी, आईजीएसटी, इसको अब अगर आप चेक करना चाहते हो, चेक करना चाहते हो कि क्या लग रहा हो, लगेगा ऑटोमेटिकली, तो इसे चेक कर सकते हो। कहाँ से करोगे, रिलेटेड रिपोर्ट पे जाओ, यहाँ पे जाने के बाद जीएसटी टैक्स एनालिसिस में जाओ और यहाँ पर आपको डिटेल दिखाएगा। ये बताएगा कि लोकल से आपकी ये लोकल सेल है, इस वजह से मैं इस शर्ट पे सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का टैक्स लगाऊंगा। ऑल्ट एफ वन जैसी दबाऊंगा वो डिटेल में बताएगा कि इस प्रोडक्ट के ऊपर देखिए सारी डिटेल डली है जिसके हिसाब से सीजीएसटी एसजीएसटी लगना चाहिए, ठीक है ना, वो बता रहा है। और जो यहाँ पर वो बताएगा ना वही वहां पे ऑटोमेटिकली लगाएगा। अगर कभी नहीं लग रहा है तो आपको इसी जगह पे आके देखना है, तो आपको बता देगा कि इस वजह से नहीं लगा रहा हूं मैं, राइट। तो ये आपकी लोकेशन होगी जहां से आप ट्रैक कर सकते हो गलत हो रहा है तो कैसे हो रहा है।
यहाँ पर आप क्या बनाओगे? Output CGST, output CGST, same duties and taxes में डालेंगे, जीएसटी, सीजीएसटी और नॉर्मल राउंडिंग दिस, ठीक है, सेम तरीके से बनाएँगे, ठीक है। आउट देखिए ना, लग गया ना। अगर मैं इस पे लगाता हूँ आउटपुट आईजीएसटी, तो देखिए लगेगा क्या? लगा? नहीं लगा। इस बिल का प्रिंट कैसे निकल कर आएगा, कैसा निकल दिख रहा होगा बिल, जब बिल निकालेंगे हम इसका, तो आप इस पे ऑल्ट पी करो, ऑल्ट पी करके करंट पे क्लिक करो और प्रीव्यू देखो, तो आपको दिखेगा कि बिल जैसा चाहिए होता है वैसा ही निकाल के दे रहा है, करेक्ट है ना। इसी तरीके से तो चाहिए होता है आपको, एच एस एन नंबर लिखा है, यहाँ पर प्रोडक्ट लिखा है, ठीक है ना, आउटपुट क्या क्या लगा है वो दिखा रहा है। ये, ये तो मैंने दे दिया, नहीं तो आईजीएसटी दिखेगा नहीं। फिर उसके बाद यहाँ पे दिख जाएगा कितना परसेंट रेट है, क्या क्या जीएसटी लगा, सीजीएसटी, आईजीएसटी, और नीचे भी डिटेल दे देगा यहाँ पर बाइफर्केशन। जीएसटी की एक शक्ल बोली है किसने, जीएसटी डिपार्टमेंट ने, कि आप जब बिल बनाओगे इनवॉइस की एक शक्ल बोली है, इनवॉइस में ये ये चीजें होनी जरूरी है, नहीं तो हम उसे इनवॉइस नहीं मानेंगे। तो उसी को फॉलो करते हुए जीएसटी ने ये फॉर्मेट बनाया है, राइट। तो आप इसे ऐसे करके कर सकते हो और इसे सेव कर दोगे। जैसे आप इसे सेव करोगे, अच्छा एक चीज और मैं बता देता हूँ, अभी मैंने आपको एक व्यू दिखाया था ये वाला, कि जब हम एंट्री पास करेंगे तो ये एंट्री होनी चाहिए। तो इस वाले व्यू में हमें दिख नहीं रहा है, लेकिन एंट्री वही हो रही है जो मैंने आपको दिखाई है। देखना चाहते हो तो देखो, चेंज मोड में जाओ और यहाँ पे वाउचर मोड पे करो, क्योंकि तो अभी तो मैं इनवॉइस चढ़ा रहा हूँ ना। अगर आप एज अ वाउचर चढ़ाओगे तो आपको एंट्री देखो वही दिखेगी, दिख रहा है ना, debtors account debit to sales to CGST to SGST, correct है, वैसी आ रही है बिल्कुल करेक्ट, उसी फॉर्म में है कि नहीं है, देखो debtors account debit to sales to out to CGST, उसी फॉर्म में आ रहा है बिल्कुल, क्योंकि हम इसे किसमें मोड में करते हैं, आइटम और मोड में, तो इसलिए दिखता नहीं है, नहीं तो एंट्री तो वही हो रही है, इसलिए हमारे लिए टैली आसान है। तो मैं इसीलिए आप लोग को ये जो पहले क्लास में बताया था जनरल एंट्री करना बहुत जरूरी है, क्योंकि जब आप इंटरव्यू के लिए जाओगे तो वहाँ पे तो एंट्री भी पूछेगा, और आप कर रहे हो एंट्री इस तरीके से, आप लोगों के ना कॉन्सेप्ट में एंट्री का फॉर्मेशन नहीं समझ में आता कि डेबिट क्या हो रहा है, क्रेडिट क्या हो रहा है, ये पता होना बहुत जरूरी है, अदरवाइज वहाँ पे इंटरव्यू क्वालिफाई नहीं होगा, याद रख लीजिएगा। तो आप लोग को इस चीज का ध्यान रखना है। अब इसे मैं एक्सेप्ट करा देता हूँ, तो ये हमारी सेल्स की एंट्री हो गई है, तो हमने परचेज भी सीख लिया और सेल्स भी सीख लिया। तो अभी हम इतना ही करेंगे, इसी को प्रैक्टिस करेंगे, उसके बाद फिर आगे नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन की एंट्री को करेंगे। Thank you.